एडवेंचर के सौखील लोग अक्सर रोड ट्रिप पर निकलते हैं भारत में ऐसी कई सड़के हैं जिन पर चलने से पहले लोग अक्सर दस बार सोचते हैं इन सड़कों पर आए दिन हाथ से होते रहते हैं लेकिन फिर भी रोड ट्रिप के सौखील लोग इन पर सफर कने से ब आपको भारत की ऐसी सडकों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन पर ड्राइब करने के लिए ड्रैवर इसकील और हिम्मत के साथ अच्छी किस्मत भी होनी चिये जोरजिला पास भारत की सबसे खतरनाक सडकों में से एक हैं पलग जपकी नहीं तो बंदा 3538 मीटर के उजाई से सीधे नीचे टपक जाएगा यह सडक स्री नगर से ले जाते हुए रास्ते में पड़ती है यह दर्रा लदाक और कस्मीर को जोडता है यह काफी कठीन भगवले छेत्र में इस्थित है जहां तापमान सुनने से माइनस 45 ड सडके मिट्टी से भरी होती है वही बर्पवारी के करण यह सडक और भी ज्यादा खतरनाक हो जाता है किस्तवर कैलास रोड यह सडक नेशनल हाईवे 244 का हिस्सा है जो चिनाओ नदी के साथ चलती है इस बेहत खतरनाक सडक के बारे में एथिलिट मिक फ्लावर ने अपनी क अयात्रा के बारे में बताया था उन्होंने यह जात्रा 2013 में की थी इसके बारे में उन्होंने बताया कि इस सडक पर यदी आप जल्दबाजी करते हैं तो आपकी जान भगवान ही पछा सकता है कोली हिल्स रोड तमिल नाइडू के नपकल जीले मिस्थित कोली हिल्स एक खुबसूरत ट्यूरिस्ट डेस्टनेशन है जहां मौजूद एक पहाडी सड़क कितनी खतरनाक है इसका अंदाजा इस वीडियो को देखकर लगाया जा सकता है इस रास्ते में लगातार सत्तर हेर पिन मोड है जिसके कारण या बाइकर्स के बीच काफी थेमस है कोली हिल्स के नाम का सब्ताहिक सब्द मौत का पहाड है इस पर मौजूद खराब पैच और पार्ट होल राइडिंग को काफी तनापुल बनाते हैं यह इस्थान काफी परवाही से आपकी जान भी जा सकती है थ्री लेवल जिंग जैंग रोड सिक्किम सिक्किम में मौजूद यह सडक काफी घुमाओदार है जो इसे काफी खतरनाक भी बनाता है यह समुद्र तल से 11,200 फिट की उजाई से होकर गुजरती है इस रोड पर चलते हुए आपको ब की खुबसूरती देखते हुए अपनी मिगाहें सडक पर पिका कर रखना बेहत जर्री होता है वरना दुरगणना कभी भी हो सकती है ले मनाली हाईवे हिमाचल प्रदेश और लद्दाक को जोड़ने वाली इस पास को रोहनताक पास या दर्रा के नाम से जाना जाता है इस स सडक पर हमेशा ही जाम लगा रहता है और आप कच्वे की रपतार से आगे बढ़ते हैं बर्पपारी के मौसम में तो इस रोड पर दुरुहटना होना आम बात है इस हाईवे के दोनों तरब से पहाड़ है बर्पपारी के बाद इस सडक पर यात्रा करना काफी ज्यादा ख करें और हमारी चैनल को जरू सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद